विज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक ओम का नियम, जो हर बार आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। नमस्कार बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप कक्षा 10 के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको ओम का नियम, ओम का नियम समझाने वाला हूं और बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने वाला हूं। और ओम के नियम से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं आपके, जितने भी क्वेश्चन बनते हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो सारे क्वेश्चन भी मैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है और अच्छे से आपको ओम का नियम समझना है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर है ओम का नियम, यानी ओम के नियम में जो ज़रूरी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले ओम का नियम है, यानी इसका कथन क्या है, ओके, यानी ओम के नियम में आपको लिखना क्या है। तो सन अठारह सौ सन 1827 में जर्मन वैज्ञानिक जॉर्ज साइमन ओम ने, यानी ओम का पूरा नाम है ये आपके, सन 1827 में जर्मन वैज्ञानिक जॉर्ज साइमन ओम ने यह बताया कि किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएं, यानी किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएं जैसे ताप, दाब, लंबाई एवं अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल आदि स्थिर रहें तो उस तार के बीच उत्पन्न विभवांतर, यहाँ पर विभवांतर को हम किससे दर्शाते हैं, वी से दर्शाते हैं, यह आपको जरूर ध्यान रखना है। तो उसके उस तार के बीच जो उत्पन्न विभवांतर है उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। यानी सन 1827 में जर्मन वैज्ञानिक जॉर्ज साइमन ओम ने यह बताया कि किसी यदि कोई चालक तार है और उस चालक तार की जो भौतिक अवस्थाएं हैं जैसे ताप, दाब, लंबाई और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल आदि स्थिर रहें तो उस तार के बीच जो उत्पन्न विभवांतर है यानी वी है उसमें प्रवाहित धारा, यहाँ पर धारा को हम किससे दर्शाते हैं, आई से दर्शाते हैं। तो जो उत्पन्न विभवांतर है तार के बीच जो उत्पन्न विभवांतर वी है उसमें प्रवाहित धारा आई के क्या होता है, समानुपाती होता है। और इसे हम क्या कहते हैं, ओम का नियम कहते हैं। तो ओम के नियम में बस आपको ये चार लाइन अच्छे से ध्यान रखनी है कि सन 1827 में जर्मन वैज्ञानिक जॉर्ज साइमन ओम ने यह बताया कि किसी चालक तार की भौतिक अवस्थाएं जैसे ताप, दाब, लंबाई एवं अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल आदि स्थिर रहें तो उस तार के बीच जो विभवांतर है, विभवांतर को हम किससे दर्शाते हैं, वी से दर्शाते हैं। तो विभवांतर वी है वो किसके समानुपाती होता है, उसमें जो प्रवाहित धारा आई है तो आई के समानुपाती होता है। और इसे हम क्या कहते हैं, ओम का नियम कहते हैं। और इसमें देखिए एक आपको ये भी ध्यान रखना है कि V समानुपाती I, यानी V से हमारा क्या तात्पर्य है, V से है आपका विभवांतर और समानुपाती I से है आपके धारा, यानी विभवांतर किसके समानुपाती होता है, धारा के समानुपाती होता है, I के समानुपाती होता है। और यहाँ पर जो समानुपाती का जो चिन्ह है इसको हटान, इसको हटाने के लिए हमें एक नियतांक लेना पड़ेगा, हमें एक कांस्टेंट लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर है V बराबर आर आई, ओके। तो यहाँ पर जो समानुपाती का जो चिन्ह है इसको हटाने के लिए हमने क्या लिया है, आर लिया है, ओके। अब इस आर का अर्थ क्या है, तो जहाँ पर आर है वो एक नियतांक है, यानी एक कांस्टेंट है, जिसे क्या करते हैं, जिसे क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं, यानी आर कहते हैं, ओके। यानी प्रतिरोध है उसको किससे दर्शाते हैं, आर से दर्शाते हैं। और यहाँ पर प्रतिरोध का मात्रक क्या है, ओम है, ओके। कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है आपके कि प्रतिरोध है उसका मात्रक लिखिए, तो प्रतिरोध का मात्रक आपका क्या होगा, ओम होगा। और ओम का ये आपके सिंबल है, यानी ये प्रतीक आपको ध्यान रखना है, इस प्रकार से आपको बनाना है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमने पढ़ा है ओम का नियम, यानी Om ke niyam ka kathan, और ओम का नियम है यानी विभवांतर किसके समानुपाती होता है, आई के समानुपाती होता है। और V बराबर क्या है आपके आर आई, ओके। यानी यहाँ पर आर क्या है, इस यहाँ पर जो समानुपाती का जो चिन्ह लगा हुआ है इसको हटाने के लिए हमने आर लिया है, यानी ये नियतांक का एक कांस्टेंट है, और इस आर को हम क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। और प्रतिरोध का मात्रक है, ये भी आप सभी बच्चों को ध्यान रखना है। तो प्रतिरोध का मात्रक क्या है आपके, ओम, ओके। और यहाँ पर आई, आई का मतलब क्या है, धारा, धारा का मात्रक क्या होता है आपके, एम्पियर होता है। धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर, ये भी आपको ध्यान रखना है। यानी धारा है उसका मात्रक एम्पियर होता है। और यहाँ पर V है, V क्या है, विभवांतर, जिसका मात्रक क्या होता है, वोल्ट। तो ये एक्स्ट्रा जानकारी भी आपको होनी चाहिए। और उसके बाद में है आपके यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, यानी ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको अच्छे से अच्छे ढंग से आपको तैयार करना है। क्वेश्चन क्या है, एक ओम, यानी एक om ki paribhasha, एक ओम किसे कहते हैं। यदि किसी चालक के दोनों सिरों के बीच, यदि कोई चालक है, चालक तार है या फिर कोई चालक है, तो उन उनके दोनों सिरों के बीच जो विभवांतर है यदि वो एक वोल्ट है, विभवांतर कितना है, एक वोल्ट है, तथा इसे एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तब उस चालक का प्रतिरोध है वो कितना होगा, एक ओम होगा। यदि किसी चालक के दोनों सिरों के बीच, यानी कोई चालक तार है, मान लीजिए चालक तार है, और इसके दोनों सिरों के बीच जो विभवांतर होगा, जो विभवांतर होगा यदि वो एक वोल्ट है और इसे एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तो उस चालक का जो प्रतिरोध है वो कितना होगा आपके, एक ओम होगा, ओके। तो ये एक om ki paribhasha है जो आपके एग्जाम में काफ़ी बार आ चुकी है। और यहाँ पर एक ओम, एक ओम के बराबर में आपको क्या लिखना है, यानी ओम किसका प्रतिरोध होता है आपके, ओम होता है आपके प्रतिरोध, यानी आर।
आर से हम प्रतिरोध को दर्शाते हैं, तो प्रतिरोध को आर से दर्शाते हैं, तो प्रतिरोध यानी आर यानी प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है आपके Om होता है। और विभवांतर, विभवांतर का मात्रक क्या होता है आपके वोल्ट अपॉन और एम्पियर किसका मात्रक होता है आपके धारा का। ओके, यानी एक Om, एक Om बराबर क्या ध्यान रखना है आपको, एक वोल्ट बटे एक एम्पियर। और यही आपकी क्या बनेगी, इसकी परिभाषा बनेगी एक Om की। यदि किसी चालक के दोनों सिरों के बीच विभवांतर कितना है, एक वोल्ट है, तथा इसे एक एम्पियर विद्युत धारा प्रवाहित होती है, तो उस चालक तार का जो प्रतिरोध है वो कितना होगा, एक Om होगा। ओके, तो हमने क्या क्या इसमें पढ़ा है, सबसे पहले हमने Om ke niyam ka kathan पढ़ा है और यही कथन आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और उसके बाद यहाँ पर हमने यहाँ पर हमने प्रतिरोध का जो मात्रक है वो जाना है कि प्रतिरोध का मात्रक Om होता है और इसका ये सिंबल है। और उसके बाद एक Om की परिभाषा हमने पढ़ी है। तो आज के लिए बस इतना ही। और ये सब जितना भी मैंने इसमें बताया है, जितने भी मैंने छोटे बड़े इसमें क्वेश्चन बताए हैं, सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से याद करने हैं।